Hello friends, welcome back to my channel. I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो आज की इस वीडियो में हम बना रहे हैं पंजाबी स्टाइल में chole masala, जो वाइट चने होते हैं उसकी एक रेसिपी हम यहाँ पे बना रहे हैं और मैंने पूरी कोशिश की है इसे पंजाबी स्टाइल में बनाने की। अगर कुछ कमी रह गई है तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और रेसिपी कैसी बनी है ज़रूर शेयर कीजिएगा। रेसिपी पसंद आती है तो चैनल को लाइक और SUBSCRIBE करना ना भूलें। तो आइए रेसिपी को शुरू करते हैं और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा आगे आने वाली वीडियोस के लिए। देखिए, सबसे पहले मैंने यहाँ पे कुकर लिया है और मैंने यहाँ पे एक बड़ा कप जो सफ़ेद चने थे भिगो दिए थे ओवरनाइट, और अब हम इसे यहाँ पे उबाल रहे हैं। यहाँ पे मैंने डाल दिया है एक तेज पत्ता, एक दालचीनी का टुकड़ा और एक बड़ी इलायची मैंने यहाँ पे डाल दिया है। ये मैंने डाला है नमक, लगभग एक चम्मच मैं यहाँ पे नमक यूज़ कर रही हूँ ताकि चने हमारे अच्छे से गल जाएं यहाँ पर। और ये मैंने डाल दिया है यहाँ पर पानी। पानी आप चार से पाँच कप यूज़ कर सकते हैं या चने के जो लेवल होता है उसे थोड़ा सा ऊपर आपको यूज़ करना है। और मैंने यहाँ पे लगभग एक कप डाल दिया है चाय पत्ती का पानी। एक छोटे चम्मच चाय पत्ती को मैंने उबाल लिया था और उसके पानी को मैंने यहाँ पे यूज़ कर दिया है एक अच्छे से कलर के लिए। कलर के लिए आप बहुत सारी चीज़ें यूज़ कर सकते हैं। आप लोहे की कढ़ाई यूज़ कर सकते हैं, आप उसमें आंवला डाल के रख सकते हैं, उससे भी आपके चने का कलर बहुत अच्छा आएगा। तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो आप कलर के लिए यूज़ कर सकते हैं। और देखिए, पाँच से छः सीटी के बाद हमारे जो चने हैं यहाँ पे अच्छे से गल गए हैं। यहाँ पर मैं थोड़े से घुटे हुए बनाती हूँ सफ़ेद वाले चने। अगर आप ज़्यादा घुटा हुआ पसंद नहीं करते हैं तो आप चार से पाँच सीटी के बाद आप इसे खोल लीजिए और आपके चने अच्छे से उबल कर तैयार हो जाएंगे। आप देख सकते हैं। अब हम बना रहे हैं chana masala. जैसे कि मैंने आपको बताया ये हम मसालेदार बना रहे हैं। तो सबसे पहले मैंने डाला है यहाँ पे थोड़ा सा Oil, उसमें दो तेज़पत्ता, यहाँ पे मैंने डाल दी है एक सूखी हुई लाल मिर्च, कश्मीरी मिर्च मैंने यूज़ की है, एक बड़ी इलायची यूज़ की है, यहाँ पे डाला एक इंच दालचीनी, ये मैंने डाले हैं दो हरी इलायची, अब मैंने डाला एक जावित्री, ये मैंने दो डाले हैं स्टार फूल, ये मैंने डाले हैं दो चम्मच साबुत धनिया, और ये मैंने लिए हैं कुछ काली मिर्च के दाने दस से बारह, ये मैंने डाली है चार से पाँच लौंग, और ये मैंने डाले हैं कुछ मेथी के दाने। मेथी बहुत ज़्यादा नहीं यूज़ करनी है हमें यहाँ पे। और ये मैंने डाला है एक छोटा चम्मच सौंफ।
ये मैंने डाला है एक आधा जो छोटा चम्मच होता है अजवाइन, ये भी बहुत ज़्यादा नहीं यूज़ करेंगे। और इनको हल्की आंच पर रख के हमें यहाँ पे अच्छे से इनको थोड़ा सा भून लेना है जब तक कि एक अच्छी सी खुशबू ना आने लग जाए। फ्लेम को यहाँ पर लो ही रखेंगे। अब यहाँ पे मैंने डाल दी है कसूरी मेथी एक छोटा चम्मच डाल के अच्छे से आप इसे यहाँ पे मिक्स कर लेंगे। देखिए ये हमारा सबसे मेन मसाला है जो हम चना बना रहे हैं, chana masala. इस मसाले को बना के आप स्टोर करके भी रख सकते हैं। थोड़ा सा हींग मैंने यहाँ पे यूज़ किया है एक चौथाई चम्मच। ये डाला है थोड़ा सा अमचूर पाउडर आधी छोटी चम्मच, और हम मसाले को पीस लेंगे। तो आइए शुरू करते हैं रेसिपी को बनाना। यहाँ पे मैंने डाला है तेल तीन से चार चम्मच। यहाँ पे मैंने डाला है आधा चम्मच घी। अच्छे से इसे गर्म कर लेंगे। छोले बना रहे हैं इसलिए मैंने घी का यूज़ किया है यहाँ पे। सबसे पहले डाल रहे हैं एक छोटा चम्मच साबुत जीरा, और अब मैंने डाल दिया है पहले यहाँ पे एक छोटा चम्मच हल्दी का पाउडर। ये मैंने इसलिए डाला है क्योंकि मसाले हमारे ऑलरेडी रोस्टेड हैं, तो हल्दी से क्या होगा, पहले डालने से कच्चापन निकल जाएगा। अब मैंने डाल दिया है यहाँ पे प्याज, दो कटे हुए प्याज मैंने अच्छे से यहाँ पे जो है प्याज को चॉप कर लिया था, और इसको अच्छे से भून लेंगे एक अच्छा सा कलर आने तक। और यहाँ पे मैंने डाला है अदरक लहसुन जो है कुटा हुआ एक बड़ा चम्मच, मिक्स कर देंगे। अब मैंने डाला है यहाँ पे लाल मिर्च पाउडर, आप टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं यहाँ पर। अच्छा सा मिक्स देंगे रेसिपी को। अब मैंने डाला है यहाँ पे भुना हुआ जीरा पाउडर एक छोटा चम्मच, और मिक्स कर लिया है। यहाँ पे मैंने लिए हैं दो से तीन मीडियम साइज़ के टमाटर जिनको मैंने अच्छे से प्यूरी कर लिया था। और यहाँ पे डालना है स्वाद अनुसार नमक। नमक आप चेक कर लीजिएगा क्योंकि मैंने वन स्पून पहले भी यूज़ किया है बॉयल के टाइम पे। और अच्छे से मिक्स कर देंगे। दो से तीन मिनट के लिए हम इसे ढक के पकाएंगे। आप देख सकते हैं मसाला हमारा भुन गया है। अच्छा सा एक मिक्स देंगे इसको। और ये जो मसाला मैंने आपको शुरू में दिखाया था जो रोस्ट करके बनाया था वो मैंने डाल दिया है यहाँ पर। अच्छे से मिक्स कर देंगे। दो बड़े चम्मच काफ़ी होता है, अगर बच जाता है तो आप नेक्स्ट टाइम के लिए भी स्टोर करके रख सकते हैं। थोड़ा सा पानी डाल रहे हैं ताकि मसाले जो है बॉटम में लग ना जाए कढ़ाई की, और अच्छे से इसे यहाँ पर मिक्स कर लेंगे। ढक के रखा है मैंने एक से दो मिनट के लिए। आप देख सकते हैं ऑयल ऊपर आ गया है, यानी कि मसाले बहुत अच्छे से हमारे यहाँ पर भुन गए हैं और एक बहुत अच्छा अरोमा भी आने लग गया है। अब हम मिला रहे हैं यहाँ पे हमारे उबले हुए छोले।
और अच्छा से एक मिक्स देंगे। छोले देखिए, अगर आपने रात भर भिगो रखे हैं तो पाँच से छः सीटी काफ़ी होता है। छोले की क्वालिटी पे डिपेंड करता है। जैसे कि मैंने आपको बताया, मैंने थोड़े घुटे हुए बनाए हैं। अगर आप थोड़े और साबुत खाना पसंद करते हैं तो आप इसे जल्दी भी खोल के यूज़ कर सकते हैं। अच्छे से मिक्स करेंगे रेसिपी को। देखिए, हमारे जो chole masala है यहाँ पर बनके, चने मसाला जो है यहाँ पे बनके तैयार हो गया है। अब हम इसमें दे रहे हैं एक लास्ट में एक तड़का। यहाँ पे मैंने डाला है एक चम्मच घी। अब मैंने डाली है यहाँ पे दो कटी हुई हरी मिर्च और कुछ जूलियंस किए हुए अदरक, जिसको मैंने बहुत यहाँ पे पतला पतला बारीक बारीक काट लिया है। अच्छा सा मिक्स दे देंगे यहाँ पे। थोड़ा सा नमक डाल रहे हैं, एक पिंच डाल के मिला लेंगे इसको यहाँ पर। फ्लेम को मीडियम रखेंगे और मैंने डाली है थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर और डाल के आप इसे मिक्स कर लीजिए। फ्लेम लो ही रखेंगे ताकि लाल मिर्च हमारी जल ना जाए। और ये देखिए, मैंने इसे यहाँ पे छोले में डाल दिया है। ये एक लास्ट तड़का है जो बहुत अच्छा फ्लेवर देगा छोले को। डाल के आप इसे मिक्स कर लेंगे। और देखिए हमारे छोले कलर भी कितना अच्छा आया है और हमारे बहुत ही टेस्टी छोले बनकर तैयार हैं।